Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप प्लान कर रहे हैं दुबई या यूएई आने के लिए as a job seeker, as a tourist, तो क्या ये सही समय है यहाँ आने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो फर्स्ट में मैं बात करूँगी जो लोग जॉब सीकर्स हैं और विज़िट वीज़ा पे दुबई आना चाहते हैं। तो छोटे छोटे एडवाइस आपके लिए रहेंगे, टिप्स आपके लिए रहेंगे, जिसके थ्रू आपके लिए जॉब सर्च करना या यहाँ घूमना इजी हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं विज़िट वीज़ा कितने दिन का लेना है। तो देखिए, विज़िट वीज़ा होता है थर्टी डेज़ का, नाइन्टी डेज़ का। तो अगर आप जॉब सर्च करने के लिए आ रहे हैं तो बेस्ट है आप नाइन्टी डेज़ का विज़िट वीज़ा लीजिए, जिसमें अभी ट्रैवल इंश्योरेंस जो है वो उसके साथ ही आ रहा है। आप जिस भी एजेंट के थ्रू या ख़ुद भी लेते हैं तो आपको उसके साथ ट्रैवल इंश्योरेंस मिलता है। तो अगर आप विज़िट वीज़ा पे आ रहे हैं 90 डेज़ आपको हाथ समय हाथ में लेके आना पड़ेगा, क्योंकि जॉब सर्च करने में टाइम लगता है। अगर आप सोच रहे होंगे कि एक महीने के लिए चलते हैं, एक महीने में जॉब लग जाएगा, तो ऐसा नहीं है। बहुत कम लोगों का, यानी मैं बोलूँगी टेन परसेंट लोगों का ही ऐसा होता है कि आने के पंद्रह दिन बीस दिन जो बहुत हाई डिमांड jobs हैं यहाँ पे अभी करेंटली, जैसे कि नर्सेज हो गए या मेडिकल रिलेटेड हो गए, टीचिंग jobs हो गए, इन सब से अगर आप इस फील्ड से हैं तो आपको एक महीने के अंदर जॉब मिल सकती है। बट थोड़ा जो डिमांड में नहीं है उस टाइप के अगर आपको जॉब चाहिए तो आपको तीन महीने का समय लगेगा। तो ये हो गया विज़िट वीज़ा के बारे में, आपको तीन महीने का विज़िट वीज़ा लेना है। उसके बाद यहाँ आके जब आप जॉब सर्च कर रहे हैं तो अभी का जो करंट कंडीशन है वो यहाँ ये है कि इतने दिन बाद विज़िट वीज़ा खुला है तो बहुत ज़्यादा क्राउड है इस समय दुबई में, यूएई में, सब जगह। अबू धाबी में भी बहुत सारी वैकेंसीज़ आ रही हैं और दुबई में भी आ रही हैं। तो अगर आप यहाँ हैं तो यहाँ रह के आपको जॉब इंटरव्यू फेस करना पड़ेगा, आपको सीवी देने पड़ेंगे, कंपनीज़ पे जाके सीवी देने पड़ेंगे, ये सब आपको करना पड़ेगा। उसके लिए आपको दुबई में रहना बहुत ज़रूरी है। यहाँ रह के आप अप्लाई कीजिए। तो देखिए, बहुत सारे टाइप्स के जॉब यहाँ आते हैं। कुछ आपको पोस्टर्स लगे हुए यहाँ पे दिखेंगे, अगर आप सुपरमार्केट्स के जॉब चाह रहे हैं या डेटा एंट्री के जॉब चाह रहे हैं तो ये सब जॉब बहुत इजीली मिल जाता है। बट आपको थोड़ा सर्च करना पड़ेगा, थोड़ा पेशेंस रख के करना पड़ेगा। तो सबसे पहला ये जो पोस्टर्स होते हैं जॉब के वो मिलते हैं आपको, तो उसमें फ़ोन नंबर्स होते हैं, ईमेल एड्रेस होते हैं, उसमें आप कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद बात आती है कि यहाँ के जो लोकल न्यूज़पेपर होते हैं, जैसे गल्फ़ न्यूज़ हो गया, खलीज टाइम्स हो गया, उसमें आप ऑनलाइन भी देख सकते हैं या न्यूज़पेपर में भी आ, इनका एक जॉब सेक्शन होता है, वीक में एक दिन या दो दिन जॉब आते हैं इसमें, वहाँ से भी आपको मिल सकता है। क्योंकि इसमें जो jobs आते हैं वो अर्जेंट बेसिस पे होते हैं, जो आप अगर अपने होम कंट्री से अगर आप खोजते हैं तो वहाँ से थोड़ा वक्त लगता है क्योंकि होम कंट्री में आपको पता नहीं चलता है कि यहाँ पे कहाँ पे जॉब सर्च करना है, कहाँ पे वैकेंसीज़ हैं, कहाँ पे अर्जेंट बेसिस में हैं। तो अगर आप यहाँ पे आके जॉब सर्च कर रहे हैं तो आपको बहुत इजी पड़ जाता है कि कहाँ पे वैकेंसी है, वो चीज़ आप जान के वहाँ पे आप जा सकते हैं। तो ये बात हो गई। बट एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि अभी बहुत ज़्यादा क्राउड है, मार्केट का कंडीशन जैसा कि आपको पता ही है दुबई का या यूएई का मार्केट कंडीशन काफ़ी थोड़ा डाउन हुआ था कोविड के चलते, पैंडमिक के चलते डाउन था मार्केट। धीरे धीरे अब थोड़ा सुधार आ रहा है, एक्सपो 2020 भी चालू हो गया, इसलिए थोड़ा सुधार आ रहा है जॉब मार्केट में। बट जैसा डिमांड है वैसे लोग भी हैं, जॉब के लिए लाइन लगी हुई है एकदम। तो आप जो है अपने स्किल्स डेवलपमेंट करके अपने होम कंट्री से करके उसके बाद यहाँ पे आइए तो आपको बहुत इजी पड़ेगा। यानी कि आप जिस फील्ड में हैं, जिस भी फील्ड में हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, डिप्लोमा हो सकता है, डिग्री हो सकता है या कोई भी अदर जॉब्स जो, जो भी आपका स्किल है उसके ऊपर जो भी कंप्यूटर नॉलेज हो, ये हो, सारी चीज़ें आप स्किल डेवलपमेंट करने के बाद उसके आइए यहाँ पे, तो आपको काफ़ी इजी पड़ेगा। क्योंकि जॉब मार्केट जैसे जैसे थोड़ा ठीक हो रहा है वैसे ही लोगों की भीड़ भी बहुत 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 ज़्यादा है। तो आप इतना खर्च करके देखिए यहाँ आ रहे हैं, एयर फेयर्स बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं। पहले 600, 700, 800 दिरहम में टिकट मिलता था, अब उसी का जो टिकट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ के डबल और ट्रिपल भी हो गया है जो एयर फेयर्स हैं। विज़िट वीज़ा के प्राइस भी ऑब्वियसली बढ़े हुए हैं क्योंकि ट्रैवल इंश्योरेंस इंक्लूड हो गया है। तो देखिए ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखते हुए उसके बाद आना है। तो दुबई का जॉब मार्केट मैं ये नहीं बोलूँगी बहुत ज़्यादा हाई हो गया है, बहुत ज़्यादा डिमांड है, तो देखिए ऐसा नहीं है। आपको अपना स्किल डेवलपमेंट करने के बाद आना, आपको अपना कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो हाई करके उसके बाद यहाँ पे आना पड़ेगा, क्योंकि उतना भी अभी ठीक नहीं हुआ है। और सब लोग बोल रहे हैं दो, 2022 में फरवरी मार्च में थोड़ा मार्केट कंडीशन और अच्छा हो सकता है। तो अगर आपको बहुत जल्दी नहीं है जॉब की, या अगर आप होम कंट्री से कुछ बातें करके या एजेंट के थ्रू आना चाहते हैं, एजेंट के थ्रू भी आप देख के आइए, क्योंकि सब एजेंट्स एक जैसे नहीं होते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद ही आपको यहाँ पे आना चाहिए। बट मैं बोलूँगी जॉब मार्केट जो बहुत ज़्यादा हाई हो गया है एक्सपो 2020 आने के बाद, ये सब शुरू होने के बाद टूरिस्ट सीज़न यहाँ पे चालू हो गया है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी जॉब मार्केट पहले से थोड़ा सा ठीक हुआ है, बट बहुत ज़्यादा ठीक नहीं हुआ है। आप एकदम स्किल्ड हैं अपने फील्ड में तो ही आप जॉब लगा सकते हैं यहाँ पे अपनी।
तो देखिए, इतना खर्च करने के बाद एयर फेयर की मैंने बात की, विज़िट वीज़ा का खर्चा हो गया, यहाँ आके रहने का अगर आप एक बेड स्पेस पे भी रहते हैं तो 600-700 दिरहम यहाँ पे बेड स्पेस के प्राइसेस अभी चल रहे हैं, 600-700 दिरहम। और बहुत ज़्यादा अगर खोजते हैं तो वैसा नॉर्मल एकदम आ, मतलब आप रह भी सकते नहीं भी रह सकते, ऐसा बेड स्पेस अगर है तो वो 500 दिरहम उसका चार्जेस है, 500 दिरहम होता है। अगर आप मल्टीप्लाइड बाई 20 कर लीजिए ए से अगर आईएनआर करना है आपको तो तो वो आपका खर्चा हो गया। खाने का खर्चा, खाने का खर्चा मिनिमम 10 दिरहम आपका लंच कर रहे हैं, डिनर कर रहे हैं, 10 दिरहम आपका खर्चा हो रहा है। उसके बाद भी आपको ब्रेकफास्ट करना है, इवनिंग स्नैक लेना है, तो ये सारी चीज़ें मिला के पर डे 10 दिरहम यानी दो सौ रुपये, दो सौ, दो सौ, चार सौ रुपये आपका दो टाइम का मील हो गया, पाँच सौ रुपये यानी पर डे पाँच सौ रुपये आप खर्च कर रहे हैं सिर्फ खाने के लिए। उसके बाद ट्रांसपोर्ट का हो जाता है, ट्रांसपोर्ट भी अगर आप टैक्सी यूज़ करें बहुत कॉस्टली होता है टैक्सी। यहाँ पे मेट्रो या बस सर्विस अगर आप लेना चाहते हैं आपको नॉल कार्ड बनाना होगा, नॉल कार्ड में पेमेंट होना चाहिए यानी कि बैलेंस होना चाहिए आपका, उसके लिए आपको पैसा पे करना होगा। टू वे का टिकट होता है। ये सब मिला के मैं बोलूँगी कि बहुत ज़्यादा खर्चा है अभी यहाँ पे। तो अगर आप नॉर्मल ऐसे आना चाहते हैं कि देखते हैं जॉब मिलता है या नहीं मिलता है, तो ये रिस्क कभी आप मत लीजिए, कुछ महीने बाद लीजिए जब मार्केट कंडीशन थोड़ा सा और अच्छा होगा। ऑब्वियसली मैं उसके बाद भी वीडियो बनाऊंगी अगर मार्केट कंडीशन अच्छा हुआ तो। उसके बाद ये तो रही विज़िट वीज़ा में आके जॉब सर्च करने वालों के लिए। तो आने वाले दिनों में कंक्लूज़न ये होता है कि आने वाले दिनों में मार्केट कंडीशन ठीक होने की आशाएं हैं अभी से ज़्यादा। अभी जो कंडीशन चल रहा है, इतना ज़्यादा क्राउड है यहाँ पे, तो उससे बेहतर होगा आने वाले दिनों में। और अगर आप वहाँ से जॉब लेके आते हैं या पूरा स्किल डेवलपमेंट करके आते हैं अपना, आप कॉन्फिडेंट है कि हाँ मुझे जॉब लगनी ही है, तो फिर आप इस समय आ सकते हैं। अब बात करते हैं टूरिस्ट की। तो अगर आप टूरिस्ट हैं, घूमने के लिए दुबई आ सकते हैं, तो आपके लिए ये परफेक्ट समय है। देखिए बहुत लोग टूरिस्ट वैसे भी आना शुरू हो गए। दिसंबर यहाँ पे ब्लैक फ्राइडे सेल चलता है, उसके बाद दुबई शॉपिंग फेस्टिवल शुरू हो जाएगा, तो काफ़ी काफ़ी मतलब दुबई लोग आते हैं, आधे से ज़्यादा लोग आते हैं शॉपिंग करने के लिए। तो जो टूरिस्ट हैं उनके लिए कोई भी बात नहीं है, वो लोग ईज़िली आ सकते हैं इस समय पे। बहुत अच्छा समय है दुबई में, आइए घूमिए। और एक डिटेल वीडियो मैं इसके ऊपर बनाने वाली हूँ कि आप अगर थ्री डेज़ में दुबई कवर करने वाले हैं तो क्या क्या चीज़ें आपको देखनी है, फोर डेज़ फाइव डेज़ ऐसे करके पूरा सीरीज़ मैं अपने वीडियो में लाने वाली हूँ। आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको वीडियोस मिलते रहेंगे। तो चलिए गाइज़, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।